हeremलू नमस्कार कैसे हैं अप सब देख सेवा आज हम एक नहान ब्रॉजक्ट ले करके आए हैं आज आवके लिए इसको आप नेक बॉरमर भी कह सकते हैं और एयर बॉरमर भी कह सकते हैं क्योंकि हमारे माथे से हों नेक पह स्थारी करें हुए हमारे नेक पे जाके यह रुके गा इस तरीके से तो आज हम इसको बनाएंगे निदेखिए हły हु और ये हैलमेट में भी बड़ने अच्छे से कैरी हो जथा जाता है जो लोग हैलमेट पहन के बाइक चलाते हैं जाड़ों में तो कान भी हमारे कवर हो जाते हैं और हमारा जो पीछे का हिस्सा होता है सिर का वह हमारा खाली रहता है तो हमारा है अच्छे से आजाता है हमें अलकस नहीं लगता है तो आज हम इसको बनाएंगे यह मैंने 15 फंदों से हां पर शुरू किया है और मैंने इस्टेप बाए होता है पुरूस हो या महिला हो उसके लिए हमें कितने फंदे चाहिए हो लेकिन अगर आपको यह फिर भी टाइट लगे तो आप इसमें दो तिन सलाई और एड कर सकते हैं चलिए सुरू करते हैं अपना वीडियो इसके लिए मैंने देखिए पिंक कलर का उन लिया है और अप चिप्टीन इस्टीच अराम से आजाएं दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा यह हमारी हाँ पर फिप्टीन इस्टीच आगए पंदरा फंदे आगए देखिए एक एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा पंदरा फंदे हमारी इस तरीके से हमने बना लिए हैं यहाँ पर आप चाहें तो एक इस तरीके से हम सभी फंदों को उल्टा बनेंगे और जो भी मैं आपको बताओं उसको आप ध्यान से सुने बैसा ही करें जैसा मैं बता रही हूं तो यह एकदम बैसा ही बनता है जैसा मैं बनाओंगी देखिए हमने 14 फंदे बुन लिए हैं लास्ट का फंदा हमारा इस सलाई में बचा है तो हम धागा पीछे करेंगे और इसको सीधा बनाएंगे इससे क्या होगा हमारी एक भूत नीसिंग सी चैन बनके आएगी यह हम सीधी साइट पर आ गए तो पहले फंदे को हम बिना बुना ले लेंगे और सभी फंदों को सभी फंदों को नहीं एक फंदा छोड़के बीच के जो तेरा फंदे बचे हैं हम उनको उल्टा उल्टा ब सबूंड़के plusur नाश्ट के भूंधे कृपन ऊसाम हम पीछे करें चीक अभी को ने टहुताओ पर हम इसको दो ना बनाना है देखिए लाश का फंदा बचा धागा पीछे करेंगे इसको सिधा बनाएंगे इसी तरीके से हमें बुनते हुए यहां पर अपनी दस लाइने कंप्लीट कर लेनी है यहां पर जैसे यह एक लाइन आगी बनके तो हम इस तरीके की या तो दस लाइन कर ले या फिर दोनों से और दस इधर से तो मैं बना लेती हूं यहां पर हमने अपनी इस सलाईयां कंप्रीट कर ली है अब देखिए हमें क्या करना है इन फंदों को हमें तीन जगा डिवाइट करना है साथ फंदे हम इधर लेंगे और बीच में एक फंदा सेंटर का जो है उससे हम अपना डिज चे तीन चेह और एक ये साथ लीए साथ उसके एक इतर बढ़ाएंगे और इधर साथ फंदे पहले फंदा बढ़ाना है तो हम यहाँ पर एक फंदा बढ़ा देंगे इस तरीके से देखिए यह हमने एक फंदा बढ़ा दिया और इस फंदे के हम अब यहाँ पर डिजाइन बनाएंगे तो देखिए इस तरीके से जब हम करेंगे तो यहाँ पर तरफ यहां पर हम फंदा बढ़ाएंगे जसे साथ इधर भी हम अपना एक फंदा बढ़ायेंगे यह हम न इधर भी फंदा बढ़ा दिया अब दागा अपनी तरफ करेंगे और छे फंदे उल्टे उल्टे बना लेगे 6 फंदे बुल लिए धागा पीछे करेंगे और जो 7 फंदा है उसको हम सीधा बनाएंगे इस तरीके से उल्टी तरफ से हमें कुछ नहीं करना है पहले फंदे को बिना बुना ले लेंगे और बीच के जो फंदे हैं सभी उनको हम उल्टा बना लेंगे देखिए इधर जो हमारे साथ फंदे थे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ साथ फंदे तो वो थे जो हमारे इधर उल्टे-उल्टे बुनने थे और ये फंदा हमने वो है जो हमने बढ़ाया था बीच के जो दो फंदों से हमने डिजाइन बनाया था इन दो का हम एक कर देंगे और इधर के फंदों को भी हम उल्टा बुन लेंगे लास्ट का फंदा बचा धागा पीछे करेंगे और सीधा बनाएंगे अब हम सीधी तरफ आ गए पहला फंदा बिना बुना लेंगे और 6 फंदे हम उल्टे बुनेंगे एक फंदा बुल लिया दो तीन चार पांच छे छे फंदे हो गए टोटल हमारी हाँ पर 7 फंदे हो गए एक हमने बिना बुना लिया था और 6 फंदे हमने बुल लिये तो यह हमारे टोटल 7 फंदे हो गए जिसको हमें continuous उल्टा ही बुनना है सीधी तरब से अब देखिए यहाँ पर हमें फंदा बढ़ाना है साथ फंदे बुनने के बाद हमें फंदा बढ़ाना है अब यह जो बाला design था यह हमने बीच के फंदे बंढ़ाया था तो अब इस बार हम इस फंदे पे बनाएंगे इस तरीके से कि अ और इसमें हमने design बनाया था इसको हम सीधा ही ऐसे ही बुल लेंगे देखे ये बाला फंदा हमने पिछली बार बढ़ाया था तो इधर हम इस पर डिजाइन बनाएंगे फिर एक फंदा बढ़ाएंगे और इधर हमारे साथ फंदे बचे तीन, तीन, छेक, साथ इनको हम धागा आगे करेंगे छे फंदों को उल्टा बुनेंगे और लास्ट के फंदे को हम धागा पीछे करके सीधा बनाएंगे छे फंदे बुन लिए लास्ट का फंदा बचा दागा पीछे करेंगे और सीधा बनाएंगे इस तरीके से उल्टी तरप से हमें कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना है देखिए यह डिजाइन वाले फंदे हमारे दो दो इन्हें हम दो का एक कर देंगे इस तरीके से लाश्ट का फंदा बचार दहागा पीछे करके इसको सिधावनाएंगे अब हम देखिए सीधी तरफ आ गए पहला फंदा बिना बुना लेंगे और छे फंदे हम उल्टे बनाएंगे टोटल हमारे इधर साथ फंदे हो जाने चाहिए तीन, तीन, छे और एक एक साथ, एक हमने बिना बुना लिया था और छे फंदे हमने उल्टे-उल्टे बुन लिये, अब हम इस वाले डिजाइन पे जो हमने फंदा बढ़ाया था, उस पे हम अपना डिजाइन बनाएंगे, तो बीच से जो देखिए, यह जो गैप होता है, य इस पे हमने डिजाइन नहीं बनाया था, बीच का फंदा है, तो इस पे हम डिजाइन बनाएंगे इस बार इस तरीके से, इस पे डिजाइन बनाया था, तो इसको हम सीधा ही भूल लेंगे, यह हमने पिछली बार बढ़ाया था, तो हम इस पे, सोरी हम इस बार फंदा बढ़ा लेते हैं इधर कि अधर कि हमारे साथ फंदे हो गए तीन तीन छे साथ अब यहां पर हम फंदा बढ़ाएंगे फंदा बढ़ाने के बाद हम बैसे ही बुनेंगे जैसे हम बुन रहे थे ये डिजैन हमें एक फंदा छोड़के बनाना है हम देखिए इस पर डिजैन बनेगा और इधर हमारे साथ फंदे रहा गए हैं तीन, तीन, छे, साथ तो साथ फंदे पहले हम यहां पर एक फंदा और बढ़ाएंगे इस तरीके से दोनों साइडों में हम फंद़े बढ़ाते रहेंगे धागापनी तरफ करेंगे, छे फंद़े उल्टे बुनेंगे इस तरीके से और लास्ट के फंदे को हम सीधा बनाएंगे यह जो हम लाश्ट का फंदा सीधा बनाते हैं और पहला फंदा जो बिना बुना लेते हैं उससे हमारी यह सुनदर्सी प्यारी सी किनारी बन के आती है जो बहुत खूबसूरत लगती है तो इसी तरीके से हम फंदे बढ़ाते रहेंगे अपनी डिजाइन को बनाते रहेंगे जैसे हमने इस वार इस फंदे पर डिजाइन बनाया है तो अगली बार हम इस पर बनाएंगे मतलब इसको काट काट के बनाना है जैसे इस वार इस पर बनाया तो अगली बार इसको सीधा बनेंगे इसी तरीके से हम इसको बनाते रहेंगे देखी friends हमने इतना बुल लिया है और यहां पर हमारे 39 stitch हो गए है यह हमने 15 stitch से शुरू किया था और हमने फंदे बढ़ाते बढ़ाते यहां पर 39 stitch अपने कर लिये हैं तो यह कुछ इस तरीके से आएगा तो अभी हमें क्या करना है इसकी जो लंबाई है वो थोड़ी है तो अब हम फंदे तो नहीं बढ़ाएंगे लेकिन हम इसको continuous बुलना जारी रखेंगे तो अभी हम इसकी देखिए जहां से हमने यह design बनाया है जिस point से हमने design बनाया है वहां से लेंगे और अभी हम इसको बनाये दिगये तो अभी हमें इसको और बुलना है इतना इहां से लेके इतना अभी हमें और बुलना है तो अब हमसे इस वाडीयर design को अरेंज करना है अभी तक क्या था कि हम फंदा बढ़ Карते थे तो यह हमारा खud-बे खुद अरेंज हो जाता थार डिजैन हम यहां से सुरू करते थे लेकिन आप हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे लेकिन हमारा डिजाइन जो है वो डिस्टरब नहीं होना चाहिए वो कंट्यूनियस बनता रहना चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना होगा देखीए पहला फंदा बिना बुना लेंगे और छे फंदे हम उल्टे बुन लेंगे टोटल साथ फंदे हम इधर कर लेंगे तीन दो पांच छे साथ साथ फंदे कर लिए अभी हाँ पर देखेंगे इस वाले फंदे पर हमने पिछली बार डिजाइन बनाया था तो इस बार हम इस वाले फंदे पर डिजाइन बनाएंगे धागा पीछे करेंगे और हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे यहाँ पर पिछली बार हमने इस वाले फंदे पर डिजाइन बनाया था तो इसको हम ऐसे ही सिधा बुल लेंगे देखे इस पर हमने कोई डिजाइन नहीं बनाया था पिछली बार देखने से ही पता चल जाता है कि हमने किस फंदे पर डिज से बनाएंगे कि इसी को बुनते हुए हम अपनी सलाई कम्प्लीट करेंगे कि इस तरीके से देखिए यह हमारा लास्ट का फंदा है इधर तीन छे साथ साथ फंदे हमने ले लिए यह हमारा फंदा बचा तो इस पर हम डिजाइन बनाएंगे इस तरीके से देखिए कहीं भी मैरा इस सलाई में डिजाइन नहीं कटा है दागा अपनी तरफ करेंगे छे फंदे उल्टे बुनेंगे और लास्ट के फंदे को दागा पीछे करके सीधा बनाएंगे उल्टी तरफ से हमारा पैटर्न वैसा ही रहेगा जैसे हम पहले बुनते थे सिंगल फंदे को सिंगल बनाना है और जहां पर हमने एक फंदे के दो फंदे बनाई है उनको दो का एक करना है देखिए जैसे यह ऐसे करने से पता चल जाता है कि यह फंदा जो है हमने इसका एक का दो किया है तो दो का एक करेंगे इसको अकेला बुनेंगे इस तरीके से दोन करना है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि सीधी तरफ आ गए हम कि पेला फंदा बिना बुना लेंगे बागी के छे फंदों को हम उल्टा बुनेंगे देखिए साथ फंदे हो गए हमारे इदर पीछे करेंगे अब हमें इस बात ध्यान से देखें देखिए पहले हमने इस फंदे पर डिजाइन बनाया था इसको हम ऐसे ही बुल लेंगे ध्यान रहे अब फंदा हमें नहीं बढ़ाना है 39 इस्टिच तक हमें फंदे बढ़ाने थे 39 इस्टिच के बाद हमें फंदे नहीं बढ़ाने है देखिए इस वाले फंदे पर हमने पिछली बार डिजाइन नहीं बनाया था तो इस पर हम डिजाइन बनाएंगे एक का दो करेंगे इस पर पिछली बार हमने डिजाइन बनाया था तो इसको ऐसे ही बुल लेंगे इस पर हमने नहीं बनाया था तो इसको हम एक फंदे का दो फंद बना लेंगे करने हिआ हमें जो अपना डिजाइन अरेंज करना है वह हमें लिए डिर साहख और हमारा फंदे पर वह दिव पWest टैए पर हें इसवार हम डिजाइन नहीं बनाएंगे और जैसे मैंने हमें इस भार द में इस पेड़ इसी तरीके से हम अपने इस दिजाइन को आगे कम्प्लीट कर लेंगे जितनी लेंथ हमें चाहिए उतनी लंबाई हम इसकी बना लेंगे उमीद है आपको समझ में आ रहा होगा इधर देखिए इधर हमें साथ फंदे बचाने हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ साथ फंदे हमारे ये बचे और ये जो फंदा है हमने इस पर देखिए एक फंदे का दो बना लिया है और इस फंदे को हम इसको ऐसे ही सीधा बुनेंगे दागा करेंगे बाकी के फंदों को हम उल्टा बुल लेंगे इसी तरीके से हमें अपने पैटर्न को बनाते रहना है हम फिर से सीधी तरफ आ गए और हमने यहां पर साथ फंदे बुल लिये हैं तीन तीन चे साथ और अब हम अपना डिजाइन बनाएंगे तो देखिए इस वार हम इस फंदे पर डिजाइन बनाएंगे पिछली वार रामिने पिछली वार हमने छोड़ आ पिछली वार हम इधर से सुरू करेंगे पिछली वार हमने पहले से ही उत्राइंग क satisf प्रदद origin बनाना आं मैं इस तरीके से हमें शुरू करना है देखिए हमने यहां से यहां तक अपना छे इंच का पैटरन कंप्लीट कर लिया है इस तरीके से जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था हमें छे इंच लंबाई चाहिए इसकी इस तरीके से बिना खीचे इसको छे इंच नापे यहां से इस तरीके से तो हम थोड़ा से जाधा हो गया है यह उसकी कोई टेंशन नहीं है यह साड़े च्छ हो गया साड़ेशेंज आप भी बना सकते हैं लेकिन कम नहीं रहना चाहिए इसे कर घांगे जिस तरीके से हमने इधर फंदे बढ़ाए थे उसी तरीके से हम आप इधर फंदे घटाएंगे तो कैसे घटाने है पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच देखिए पाँच फंदे हमने बुन लिये टोटल छे फंदे हो गए एक बिना बुना लिया था और पांच फंदे हमने भुन लिये तो एक, दो, तीन, चार, पाओ, छे, छे, पंदे हो गए अब जो यह सात्मा फंदा था इसके साथ हम इस वाले फंदे को एक को इधर जो हमने बढ़ायते जिस तरीके से उसी तरीके से हम दो का एक करेंगे जो सा पर हमने पिछली बार डिजाइन बनाया था तो इसको हम ऐसी बुनेंगे इस पर हमने पिछली बार डिजाइन नहीं बनाया था सीधा गुना था तो हम इस पर डिजाइन बनाएंगे इसको ऐसी बुनेंगे जब हम अपनी सलाई शुरू करें वहां पर हम बस एक फंदर ठीक से देख लें कि इस पर डिजाइन बना हुआ है या नहीं है बस तो हमारा अगर दो फंदर ठीक से बन गया तो पूरा पैटर्न हमारा ठीक से बनता चलाएगा हमें जितने फंदे हमने बढ़ाए है उतनी फंदे हमें इधर अब घटानी है तब ही तो हमारा जो यह नेक बॉर्मर है तब ही तो कंप्लीटली बने जैस तरीके से बढ़ा है यह वह सी तरीके से हम इसमें घटाएंगे तो आप देखिए इस साइड हम कैसे घटाएंगे देखिए यह फंदा हमने बुल लिया है अब इधर एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ फंदों का तो हम बॉर्डर बना रहे थे पहले से ही और एक फंदा हम इधर से लेंगे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ फंदे हमारी हहां पर हैं तो हम धागा अपनी तरफ करेंगे इन दो फंदों को हम एक साथ बनाएंगे जो आठ्वा फंदा हमने इधर से लिया है उसको हम सात में फंदे के साथ बुनिए इस तरीके से लाइंगे बनाएंगे लाश्ट के फंदे को सीधा बनाएंगे देखिए हमने जो यह बोर्डर बनाया है यह साथ फंदों में ही बनाया है लेकिन हमने साथ में फंदेक साथ एक फंदा हमने इधर से लेकर यहां पर घटा दिया है उल्टी सलाई को हम बैसे ही बनाएंगे जैसे हम बनाते पहला फंदा नीचर पांच फंदे हैं अपन जाए हम दो चाहरे चेह यह फंदे हाँ थे इस के साथ हम इधर से एक फंद्दा जो एक फंदा करें द्रैकिट यह फंदा पर एक करींगे पीछए करेंगे देखे इस यह जो फंदा है इस पर हमने पिछली बार जो है डिजाइन बनाया था इसको सीधा बुन लेंगे इस पर हमने डिजाइन नहीं बनाया था तो इस पर हम अपना डिजाइन बनाएंगे इधर भी हम 8 फंदे छोड़ेंगे 3, 3, 6, 7, 8 इतने फंदे हम बुन लेंगे इसी तरीके से जैसे हम अपना डिजाइन पना रहे हैं और इस साथ में फंदे के साथ इस आठ में फंदे को हम दो का एक कर देंगे यह हमारे बॉर्डर वाले फंदे साथ ही रहने हैं लेकिन हम इधर वाले फंदे को एक इधर साथ में फंदे पर लेते हुए उसको दो का एक करेंगे चलिए मैं बता देती हूं देखिए तीन तीन छे साथ आठ आठ फंदे हमारे इधर रहे गए साथ का हम बॉर्डर बनाएंगे इन फंदों का यह हमारा इधर का फंदा है तो हम धाग अपनी तरफ करेंगे एक फंदा इधर का लेंगे और एक इधर का हम इनको दो का एक करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ बॉर्डर के हमें साथ ही फंदे रखनी है लेकिन हमें एक फंदा इधर से इधर लेते हुए यहाँ पर बुनना है इसी तरीके से हम अपने फंदे घटाते रहेंगे और यह हमारा बनके रेडी हो गया है और यह मैंने खुद पहन के देखा है तो अभी यह दूने के बाद पहने के बाद खुलेगा क्योंकि यह बूल है तो खिशता है यह तो आप जब इसको बनाए तो थोड़ा सा टाइट रहने दे यह क्योंकि धिला जो होता है यह कनपटी पर नहीं रुकेगा कैप की अलग बात होती है तो थोड़ा सा टाइट रहने दे दूने के बाद और पहनने के बाद यह अपने आप थोड़ा सा दिला हो जाएगा तो मुझे खुद से यह फिट आया है परफेक्ट आया है और फिर भी अगर आपको लगता है कि यह थोड़ पोर्षन थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं या फिर आप यहां पर थोड़ी सी पट्टी जैसे मैंने यहां पर 10-11 सलाइया उतारी है तो यहां पर आप 15-16 सलाइया उतार लें तो यह बढ़िया तरीके से और भी लंबा होके बलेगा और अगर आपको यह भी मेजरमेंट जहां पर हमारी गर्दन शुरू होती है वहां से इस तरीके से आप नाप ले और उसके दो या तीन इंच कम जैसे मान लीजिए हमारा मैं एक आपको बता रही हूं यह हमारा फोरहड है इस तरीके से हमने इसको डाउन में नापा इस तरीके से और यह हमारा आया चोदा जैस बराबर ना बनाएं इसको क्योंकि यह खिषता है देखिए यह खिषता है तो आप दो या तीन इंच कम करके बनाएं जो भी आपका साइज हो तो यह विर्कुल एकदम पर्फेक्टली बनेगा और मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू